हेलो एवरीवन तो आज मैं आई हूँ रोज़ परेड देखने के लिए, जो हर साल यूनाइटेड स्टेट ऑफ America के कैलिफ़ोर्निया स्टेट और सिटी ऑफ पैसाडेना में होता है। हर साल ये न्यू ईयर के टाइम पर होता है और इस साल ये सेकेंड ऑफ जनवरी और थर्ड ऑफ जनवरी यानी दो दिन होने वाला है। तो यहाँ का सेंटर ऑफ अट्रैक्शन पॉइंट है, वो है वन एंड ओनली रोजेस, तो जिसे देखने के लिए हर साल हज़ारों लोग यहाँ पर आते हैं और ये इतना फेमस और इम्पोर्टेंट परेड शो है कि लोग पहले से ही एडवांस में अगले साल के लिए ऑनलाइन टिकट बुक करके रख लेते हैं। यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट फ्लोट्स को बहुत ही ब्यूटीफुली सजाया जाता है। एक्चुअली फ्लोट्स क्या होती हैं, एक प्रकार की गाड़ियाँ होती हैं जिनमें यहाँ पर इस कंट्री की ब्यूटीफुल आर्ट को, टेक्नोलॉजी को, बिल्डिंग्स को, इंडस्ट्रीज़, हेल्थ केयर, सभी चीज़ों को यहाँ पर एक आर्ट के फॉर्म में प्रेजेंट किया जाता है और उसे ब्यूटीफुली डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी के रोजेस से डेकोरेट किया जाता है। और अभी तक वर्ल्ड वार टू में 1942, 1943 एंड 45 में ये नहीं हुई है और बिकॉज़ ऑफ कोविड 2021 में नहीं हुई है, अदरवाइज़ 1890 से ये लगातार होती आ रही है। और सुबह जो है आठ बजे से परेड स्टार्ट हो जाती है ग्राउंड में और यहाँ मार्चिंग भी होती है और मार्चिंग के साथ साथ यहाँ पर वो जो हाई स्टेपिंग यूनिट भी होता है, जैसे हमारे यहाँ होता है ना छब्बीस जनवरी में कदम से कदम मिला के चलने वाला, तो वो एक बैंड होता है जो साथ में चलता है इस रोज़ परेड के। और यही है, लोग आते हैं सुबह आठ बजे से। हम तो वो परेड देखने नहीं आए पा आए, बट ये जो फ्लोट्स बने हुए हैं फ्लावर से इतना सुंदर सुंदर डेकोरेशन और ये जो थीम है, तो ये हम देखने के लिए आए हुए हैं। ये एक ग्राउंड में ऑर्गेनाइज़ कराया गया है, तो हम यहाँ डायरेक्ट नहीं आए हैं, हमें एक लोगों ने ऑनलाइन टिकट बुक किए थे तो उसमें जो एड्रेस मिला था तो हम वहाँ पहुँचे थे। वहाँ से हमें जो बसेस के द्वारा यहाँ ड्रॉप किया गया है। तो हम उस प्लेस पर कम से कम दो घंटे तक लाइन लगाकर खड़े थे। हम एक बजे के अराउंड पहुँच गए थे उस प्लेस में और हमें तीन बजे यहाँ पर ड्रॉप किया गया था इस ग्राउंड में। फिर लौटते वक्त के लिए भी हमें यहाँ से बस जो है उस पिकअप पॉइंट तक हमें ड्रॉप कर दिया जाएगा बस बस से। और यहाँ पर बहुत बड़ा शो लगा हुआ है, मतलब देखने में भी बहुत जल्दी जल्दी हम फ़ोटोज़ क्लिक कर रहे थे। ये मेरी फ्रेंड है जो दौड़ दौड़ कर फ़ोटोज़ क्लिक कर रही, क्योंकि बारिश का मौसम हो गया था और इतना घना सामने कोहरा था, पहाड़ भी थे, सो आ, कभी भी बारिश हो सकता था, तो हम जल्दी जल्दी सारा थीम का फ़ोटोज़ वगैरह निकाल रहे थे। और बहुत ही अच्छा सुंदर सा डेकोरेशन था, कलरफुल फ्लावर्स, मतलब इतने फ्लावर्स के कलर हमने देखने देखे नहीं थे अपनी लाइफ में जितना हमने यहाँ पर रियल फ्लावर का डेकोरेशन। रोज़ेस के अलावा बहुत सारे अलग-अलग फ्लावर्स थे जो हमने कभी देखे भी नहीं थे और सभी के सभी फ्रेश फ्लावर्स से डेकोरेशन था। और ये देखिए, ये ड्रैगन इतना खूबसूरत लग रहा था। ये सबसे लास्ट में हम लोगों ने देखा और पाँच बजे ये जो थीम है, ये जो शो है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। और ये देखिए यहाँ पर, यहाँ एक महाशय का इंटरव्यू चल रहा है जो इस रो, रोज़ परेड के बारे में बता रहे हैं। तो बस अब हमारा जाने का टाइम होने वाला है क्योंकि जो गार्डन है वो क्लोज़ होने वाला है और अब तो हमें नेक्स्ट ईयर ही मिलेगा। ये जो साल था हमारा बहुत ही लकी था जो हमें ये इतना सुंदर रोज़ परेड का फ्लोट फ्लोट फेस्ट देखने को मिला। So if you like my video subscribe my channel और ये मेरे लिए हमेशा एक मेमोरी की तरह रहेगा मेरी लाइफ में। So happy new year and bye bye.